नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है Anku Education Centre में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो इंडस्ट्री में हम लोग Belt Conveyor यूज करते हैं तो जो जनरल पर्पस के लिए जो Belt Conveyor यूज होता है वो कौन-कौन से टाइप के हैं, और हम लोग देखेंगे कि इस, अ, जो ग्रेड का बेल्ट है उसका क्या एप्लीकेशन है। तो चलिए वीडियो में आप बने रहिएगा। तो दोस्तों ये जो, अ, इंडस्ट्री में Conveyor belt यूज होता है ये जनरली दो टाइप का होता है जो कि जनरल पर्पस के लिए होता है। पहला होता है M24 grade, दूसरा होता है N17 grade. अब हम लोग आगे देखेंगे कि ये जो M24 grade है इसमें 24 का क्या मतलब है और जो N17 grade इसमें 17 का क्या मतलब है। ये दोनों बेल्ट दोस्तों जनरल पर्पस के लिए यूज किया जाता है। जैसे एच आर बेल्ट हुआ, फूड एंड इंडस्ट्री में जो यूज होता है, केमिकल में होता है, वो अलग टाइप का होता है। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि ये दोनों बेल्ट का फीचर्स देखते हैं। पहले M24 grade का जो बेल्ट उसके फीचर्स देख लेते हैं। पहला पॉइंट बोल रहा है कि एक्स्ट्रा एब्रेशन रेजिस्टेंस। ये जो बेल्ट है दोस्तों इसके एब्रेशन रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा रहता है। कट एंड गॉजेज रेजिस्टेंस, इसमें इतना जल्दी कट का मार्किंग भी नहीं आता है। नेक्स्ट बोल रहा है कि belt hardness Shore A sixty five to seventy, मतलब M24 grade का जो बेल्ट है उसका हार्डनेस 65 से 70 रहता है। वेयर एंड टीयर रेजिस्टेंस, ये वेयर और टीयर का रेजिस्टेंस भी बहुत ज़्यादा होता है। अब M24 grade का जो बेल्ट है दोस्तों उसका कुछ एप्लीकेशन देख लेते हैं। चलिए इसका पहला एप्लीकेशन बोल रहा है कि बल्क मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम। ये belt generally bulk material handling system में यूज किया जाता है। जैसे किसी भी इंडस्ट्री में जो रॉ मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम होता है उसमें ज़्यादातर इसका यूज किया जाता है। सेकेंड पॉइंट बोल रहा है कि ऑल माइनिंग इंडस्ट्री, जितने भी माइनिंग है, माइंस है, सब जगह पे M24 grade का बेल्ट का यूज किया जाता है। अब हम लोग देखते हैं कि M24 grade belt का कुछ टेक्निकल डाटा। पहला बोलते हैं कि टेंसाइल स्ट्रेंथ। ये जो दोस्तों 24 है यही इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ को बताता है। 24 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में ये होता है। नेक्स्ट बोलते हैं मिनिमम इलोंगेशन एंड ब्रेक। जब टूटता है तो उसमें कितना इलोंगेशन मिनिमम हो सकता है, वो बोल रहा है 450% होना होगा, उसके बाद ही वो ब्रेक होगा। उसका बोलता है मैक्सिमम एब्रेशन लॉस। इसमें जो एब्रेशन लॉस होगा घिसाव के कारण मैक्सिमम कितना हो सकता है, वो हो सकता है बोल रहा है 200 एम एम क्यूब, मतलब आपका मतलब क्यूबिक एम एम में 200 होगा, वो उसका मैक्सिमम एब्रेशन लॉस होता है। नेक्स्ट बोल रहा है मैक्सिमम टेम्परेचर। ये M24 grade के बेल्ट जो है वो मैक्सिमम 80 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को ले सकता है। अब हम लोग, अ, N17 grade का जो बेल्ट है उसको बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसका जो फीचर्स है दोस्तों वो बोलते हैं एब्रेशन रेजिस्टेंस, ये एब्रेशन रेजिस्टेंस है, ठीक है। नेक्स्ट है cut and gouge resistance less than M24। ये M24 belt का जितना कट रेजिस्टेंस था उससे थोड़ा ये कम रहा है। Wear and tear resistance less than M24, M24 belt का, आ, जो वेयर एंड टीयर रेजिस्टेंस है उससे इसमें थोड़ा सा कम रहता है tear wear and tear resistance.
नेक्स्ट इसका एप्लीकेशन देख रहे थे, चलिए ये N17 grade का जो Belt conveyor है, इसका एप्लीकेशन में पहला पॉइंट बोलता है material handling system. Material handling system में भी इसको यूज करते हैं, जैसे फाइन कोल, सैंड, लाइम, इस तरह का मटेरियल को कन्वे करने के लिए N17 grade का बेल्ट का यूज किया जाता है। इसका जो टेक्निकल डाटा दोस्तों, टेक्निकल डाटा में पहला पॉइंट बोल रहा है कि टेंसाइल स्ट्रेंथ, इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ होगा 17 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। ये 17 उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ को बता रहा है, कितना 17 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में। इसका मिनिमम इलोंगेशन एट ब्रेक, जब टूटता है तो कितना मिनिमम इलोंगेशन हो सकता है, वो है 400%, जो कि M24 grade से कम है। नेक्स्ट है मैक्सिमम एब्रेशन लॉस, इसके एब्रेशन लॉस कितना है, ये एब्रेशन होगा घिसेगा तो कितना लॉस होगा मैक्सिमम, तो बोल रहा कि 150 एम एम क्यूब, उससे ये कम है M24 grade belt से। और इसमें जो मैक्सिमम टेम्परेचर सहने की क्षमता वो है 80 डिग्री सेंटीग्रेड, 80 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक ये बेल्ट को हम लोग यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, आज हम लोग जान लिए कि ये जो जनरल पर्पस Conveyor belt होता है इंडस्ट्री में जो यूज होता है हमेशा, वो दो टाइप का है, M24 और N17 grade का। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखिए, और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि इस टाइप का मेरा डेली वीडियो आता है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।